गुड़ी मिन आला फियू आप सभी लिवूं को है मारे यूटूब चैनल इंडेकेटिव जुरूपाइंट रूपा स्वागत है आज आप सिखेंगे कुछ नया नया में आपको है यहाँ पास्ट इंडेकेटिव जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास्ट इंडेकेटिव जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास्ट इंडेकेटिव जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास्ट इंडेकेटिव जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास्ट इंडेकेटिव लिया, दिया, चुका, चुकी, चुके, आ, था, इ, थी, आधी जो है यह सब्द वग केंत में आते हैं ठीक है, यह interrogative sentence है, ध्यान दिजिएगा, कोई भी tense हो, उसकी पाचाने कही होती है, चाहे हो positive हो, negative हो, interrogative है, ठीक है, तो आज हम सिखेंगे interrogative sentence, देखे, interrogative sentence में हो, जब किसी बागर की सुरुवात क्या से होती है, तो वो interrogative sentence कहा जाते हैं, उस क्या के लिए हम what का प्रियोग न प्रियोग करेंगे, अगर नहीं रहेगा, तो नहीं रहेगा, तो नहीं लगाएंगे, इसके बाद आपजेक्ट, इसके बाद हो जागा, तो यह आपका रूल है, interrogative sentence का, ध्यान दिजिएगा, हमारे YouTube चैनल से आपको एक क्रम से वीडियो प्राप्त होंगे, उसमें कहीं भी लिए इस पर हम translation बनाते हैं, translation कैसे बनाए जाएंगे, आज हम इसको सिखेंगे, ठीक है, तो अगर जैसे हम करें पहला sentence, पहला में अगर लिखें, क्या वह अपना पाठ याद किया, आपको पास्त हो गया, जब सुरू में क्या आया है, यह इंट्रोगेटी सेंटन्स हो गया, आप देखरें चिन लगा हूआ है, ठीक है, तो जब किसी विभागी किसी बात क्या से होती है, तो इसके आपको प्रेव नहीं करते हैं, इसके लिए हम क्या करेंगे, साहिक का प्र वह जाएगा नाट मया नाट है नहीं है लगाएंगे, वर गीपर्षों दी आ किया है करना करते संधहू है principle साथ आप्ध का अप अप्जिक्त क्या तुम देकला है आपकjungi की इसा लानी आता घ्याँद好吧 यह लगाए जाती है यह ने कि सबके साथ यह नहीं लगा जाएगा जब हमारा करता आई रहेगा अगर यहां पर आई रहता है तो माही लगाते अब यहां पर ही है तो इसके लिए क्या लगाएंगे हिज लगाएंगी ठीक है एक के साथ किसका प्रयोग होगा हिज के साथ इसका प्रयोग होगा और आई के साथ माई का प्रयोग यू के साथ यू का प्रयोग सी के साथ हर का प्रयोग भी के साथ और का प्रयोग अब बहुत बचन रहेगा तो इसके लिए दियर का प्रियूग किया जाता है तो यह पजशिब केस है जो करता कि अनुसार ही लगा जाता है तो ही जो गया इसके बाद पाठ को जाएगा आपका लेशन यह हो गया आपका इंट्रोगेटिकर निसान ठीक है क्या बना आपका डिड ही लर्न ही लेशन मिन्सक्या वो अपना पाठ याद किया ठीक है नेक्स्ट दूसरा सेंडेंस देखते हैं क्या मैने अंग्रेजी क्या मैंने अंग्रेजी नहीं पढ़ाया ठीक है पढ़ाया यह भी आ कि मातर आगे यह भी पास्ट इमिटेंस हो गया तिहां पर देखो आप क्या है ना क्या के लिए कुछ नहीं लगाएंगे ठीक है उसी तरह क्या करेंगे हमें कार्डिंग तुछ सब्जेक्ट यहां पर डी यह भी आपका डीड अब इसके बाद कह रहा है सब्जेक्ट लिखो ठीक है करता क्या आदिया है मैंने मैंना का क्या जाएगा आई अब इसके बाद कह रहा है कि नाट लगा हो तो इंट्रूगेटिव सेंटेंस में करता के बाद नाट का प्रूग क्या जाता अगर नहीं र पढ़ाना को जाएगा teach, teach इसके बाद जो सेस्वाक बच गया, क्या है इसमें? English, किसी भी विशे के साथ, नहीं ए आ नहीं दाव का प्रेव किया जाता, ठीके, यह हो गया आपका English, question मा, इसका क्या बना, did I not teach English, क्या मैंने अंग्रेजी नहीं पढ़ाया, next तिसरा देखू, लडगे, school, गए, क्या लड़के इसकोल गए, यह क्या लड़के इसकोल जा चुके यह सब past significance क अंदर गताता है इसके लिए भी क्या करेंगे ? क्या के लिए कुछ नहीं लगाएंगे, क्या लगादेंगे ? इसके बाद subject लिए देंगे क्या boys, लड़के हो गया, not है नहीं है नहीं लगाएंगे बड़की पर्स परम क्या है, जाना go मने हो जाएगा, जाना go to, कहीं जाते हैं तो preposition to लगा देंगे, लिग देंगे school, इसका हो गया आपका, did boys go to school, next, कई प्रकार के sentence आपको यह पर बोले कर जाएंगे, ठीक है, rule आपको यह ही रहेगा, चाहिए कितना भी बड़ा sentence हो, इसी rule पर क्या करेंगे, आप लगाएंगे, ठीक है, आप जैसे कहें, क्या, क्या, क्या वे, cricket, खेल चुके, यह भी आपका क्या हो जाएगा, past independence हो जाएगा, शुरूब में क्या आया, इंट्र करेंगे, अगर यही क्या अगर बीच में आजाता है, तो उसे हम double integrate करते हैं, जो इसके बाद, जो parts 4 होगा, उसमें आपको पढ़ाएंगे, यह होगे, आपका क्या लगानेगे, पहले डिट लगाए, ठीक, जो rule काता हूए, पहले डिट लगाए, इसके बाद subject क्या है, subject है वे, तो they means हो जाएगा, वे, नाट इसमें नहीं नहीं लगाएंगे, बहले की first form क्या दिया है, खेलना, तो खेलना को हो जाएगा, प्ले, इसके बाद object क्या है, object है, cricket, इसका हो जाएगा, cricket, इसका हो गया आपका, did they play cricket, next, क्या, अध्यापक, कक्षा में, हिंडी, पढ़ाया, अब यहाँ पर देख लो, थोड़ा सामने, बढ़ा किया है, जैसे, हमने बताया है, हमारा हमेसा, जो target रहता है, कुछ बेहतार आपको बताते रहें, ठीके, अब यहाँ पर देखो, क्या, अध्यापक, अक्षा में, हिंदी, पढ़ाया, यहाँ पर भी क्या दिया है, integrated sentence वह शुरू में क्या आगया तो integrated sentence हो गया यह चिन भी लगा हुआ है इसके लिए भी हम क्या करेंगे बाट का प्रयोग न करेंगे शाय क्रিआ करेंगे ठीक है शुक्कि ये क्ली शाय क्रूक्क कि रिया है एसके बाद क्या वर्ब, वर्ब इसमें पढ़ाना कहो जाएगा toach चुछ इसके बाद आदर व्चे, कहले वाज़ना किते हैं इन दो खोगे,ño खोगे, है क्या पिता जी कार से आफिस गए यह देखिए आया गया देया गया चुका चुकी चुकी सब पास्ट इंपिटेंस है यहां पर भी गया दिया क्या तो क्या के लिए हम होई करेंगे साइक रिया का प्रियोग सबसे पहले डिट हो गया इसके बाद जो है आपका सब्जेक्ट ठिक सब्जेक्ट क्या दिया है पिता जी तो पिता जी के लिए लगा देंगे आप फादर फादर नाट है नहीं नहीं लगाएंगे वर्ब के इसमें जाना गो मने जाना और गो के बाद का लगा देंगे टू आफिस कहीं जाते हैं तो कstar प्रिएख करेंगे रुदिधे का अपसे तो चाहित आप कार से हो साइकल से छो बस के ऊटरेंड से हो किसी वेहिकल से ऑगर जाते हैं सो आपको रिव्क प्रिए नज्यार करतें मेड़ार आप इसी stakeholder करते हैं यह harap कि यह का पıtकर दिड़ फादर गो टू आफिस लाका이다 next क्या मेरा दोस्त पढ़ने इलाहाबाद गया अब यहां पर हो गया क्या मेरा दोस्त पढ़ने इलाहाबाद गया यहां पर भी पास्ट इंटेंस हो गया तो यहां पर भी क्या लगा देंगे किसी भी कोई भी सब्जेक्ट हो सबके साथ कुले कुरते हैं डिट का डिट हो गया सब पर दो गया है आप माई फादर है डिद शरी अ कि अपर नहीं फ्रेंड होगा है मैं मिस्टे क्या हो यह हो गया माई फाद सरे माई फ्रेंड डिद माई फ्रेंड जाना को जाएगा जो अब इसमें दो दो गई हैं जाना एक पढ़ता है तो जब दो मुख опड़े करे आ जाती है ध्यान दीजियेगा जब दो सकोकिक आजाती है तो क्या करते हैं इंफिनिटिश्वर बनाते हैं कि दोनों क्रियाहों को क्या करते हैं चोड़ देते हैं जिन् sunt my friend go to read इसके वाले देंगे आप इलहाबाद ठीक है इसको ऐसे भी बना सकते हैं Did my friend go to इलहाबाद to read इसको फिर से क्या करेंगे to से जोड़ना पड़ेगा लेकिन यहीं आपका sentence कैसा है यहीं आपका सही है इसका होगा Did my friend go to read इलहाबाद ठीक है नक्ष देखते हैं अगला कोशन अगला आपको एक सवसाई दिखाते हैं क्या राधा अपने मम्मी के साथ मंदिर गई यहां पर भी देख लिजी क्या है आया गया लिया दिया गया चुपा चुपा चुपी यह भी आपको पास्ट इनिफिटेंस है इसमें दिया subject क्या राधा तो पहले लगा देंगे आप डिट लगा दीजी डिट के बाद लिखे देंगे क्या है चुप सब्जेक्ट है आपको राधा ठीक है इसके बाद आप देख रहे हैं subject did होगे subject होगे इसके बाद not not नहीं है नहीं लगाएंगे वर्व की first form क्या है तो वर्व की first form का दिया है जाना अब दिया अपनी मम्मी के साथ ठीक है तो यहां संगती के वस्था में प्रियोग करेंगे तो यहां प्रियोग करेंगे तो यहां संगती के वस्था में प्रियोग करेंगे तो यहां प्रियोग करेंगे तो यहां प्रियोग करेंगे तो यहां संगती के वस्था में प्रियोग दिट राधा गो टू टेम्पल विद हर मदर नेक्स्ट अगलाक्स आज देखते हैं अब देश्यम कर दें क्या चपराशी समय पर घंटी यहां पर भी अब देख रहा है कि सुरू में क्या आया है साइक करेंगा का पहलू कर देते हैं ठीक है यहां पर भी आप लगा देंगे इसके बारक्त हमारा है शचपलासी तो श्तियुल की औअ अब इसमें नहीं दिया है तो नहीं किसका प्रियुकर रेंगे नाट का प्रियुकर रेंगे ठीक है फिर इंब जाना थो जहकं रिंग मैं बजाना ठीक है इसके ऑद डीया है घंटी रिंगTheail अब जो शाष व्हें features को कि दिया समय पोद तो हमा के देखते हैं अगला एकसर साइड क्या वह आपको पत्त्र नहीं भेजा यहां पर भी क्या करेंगे कि उसी तरह से डेट का प्रियोग कर देंगे ठीक है तो आप डेट का प्रिय पहले करो खीक हूआ इसके बाद लिएक कि दो subjuject हूग रिका कि इसके बाद देखो नाट दिया है नाट का प्रियूग कर लेजी देन आप्टर क्या लिखेंगे वर्ब की फ़र्ट पान तो भेजना को हो जाता है सेंड ठीक है अब इसमें दे दिया है आपको पत्र ठीक है तो जब किसी भी वाक्य में मुझे आपको उसे तुमें इसा बाते हैं तो इसको objective किस कहते हैं और इसका प्रियूग जो है तुरंट करता के बाद हम सरी वर्ब के तुरंट बाद हम क्या करते हैं कर देते हैं ठीक है तो सेंड हो गया इसके बाद हो जाएगा यू ठीक है इसके बाद पत्र हो जाएगा ए लेटर यह हो गया आपका did he not send you a letter क्या वह आपको पत्र नहीं भेजा next देखेंग क्या आपने क्या आपने उसे क्या आपने उसे कुछ पैसे नहीं दी यह हो गया आपका past टेंस जहां पर भी ऐसे आया गया दिया गया चुका चुके चुके आएंगे उससा पास्ट टेंस के अंतरगत आते हैं ठीक है इसको भी क्या करेंगे सबसे पहले लिग देंगे आप साहिग के करिया डिट इसके बाद आपके लिए हो जाएगा यू और इसमें नहीं दीया है तो लगा देंगे नाट अब वर्ब क्या इसमें है देना तो गीमन हो जाएगा देना अब यहां पर दिया है उसे, उसे के लिए लगा सकते हैं, आप क्या लगाएंगे, हम भी लगा सकते हैं, हर भी लगा सकते हैं, तो जब मेल होगा तुसके लिए हम कप्रियोग, भी मेल होगा तुसके लिए हर कप्रियोग होगा, इसके बाद आजा कुछ पैसे, तो कुछ पैस ठीक और इससे पहले हम positive, negative, interrogative हमने पढ़ा दिया है यह आपका part 3 हो है और part 3 आपका interrogative sentence है और इसके बाद जो आपको पढ़ाएंगे तो इसको पढ़ाएंगे double interrogative sentence यानि कि जब वाक के 20 में क्या, कब, कहा, कौन यह सब आता है तो उसकी अंग्रेजी आप कैसे बनाएंगे उ तो हमारे चैनल पर आप बने रहें बढ़ियां से और एक एक वीडियो क्रम से देखें कि यहां से जो वीडियो कांटेक्ट मिलेंगे आपको एक क्रम से सिक्मेंस में मिलेंगे ठीक है यदि आप बहुत बहतर पढ़ना चाहते हैं तो हमारा जो YouTube चैनल है इसके playlist में जाओ औ है कि जहां से हमने शुरू किया है प्रजेंट इंडिविटेंस से वहां से आप अगर पढ़ते हैं तो आपको और अच्छा समझ में आएगा क्योंकि सारी चीजी हमने वहां पर बता दिया है जैसे पजसी का प्रिवक कैसे किया जाता है अब्जेक्टिव का प्रिवक कैसे क कि यांता है cafeteria सीजिये हमने वहां पर बता दिया है ठीक है जै castle कम पूर देखेंगे ज़िए विदिए नहीं देखें ठीक है एक लाइक और हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब कर लेजिए ठीक है सब्सक्राइब जरूर कर लिए इसलिए कि सब्सक्राइब अगर कर लेते हैं तो यहां से जो भी अपडेट आपको भेजी जाएगी सबसे पहले आपको प्राप्त होगे ठीक है तो यहां तक लिए आपनों वीडियो को देखा, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलेंगे पार्ट फोर में, तब ते लिए देखते रहे हमारा युटूब चनलाम इंडियाकेडमी 0.2.